Good morning, science study centre में आप सभी का स्वागत है। मैं arvind singh आपके साथ physics का lecture डिस्कस करूंगा। अगर आप मुझे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो इन आईडीज़ पे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। चलिए आज Current Electricity का chapter number, sorry, Current Electricity का lecture नंबर 4 देखते हैं। lecture नंबर 4 में क्या देखना होता है देखिएगा। इस lecture में बेसिकली हम लोग बात करने जा रहे हैं electric resistance के बारे में, जिसका हिंदी होता है विद्युत प्रतिरोध के बारे में। फर्स्ट क्वेश्चन, प्रतिरोध सुनते सुनते आपके मन में आएगा व्हाट इज Resistance, ये Resistance होता क्या है। ऑब्वियस सी बात है, जिस टॉपिक पे बात करेंगे तो सबसे पहला क्वेश्चन उसी से होगा कि Resistance क्या होता है। तो देखिएगा, सर्किट, इसका मतलब अगर साफ साफ और सीधी भाषा में मैं समझाने की कोशिश करूं, इसका मतलब होता है किसी अगर इलेक्ट्रिक सर्किट में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है तो उस सर्किट का वह प्रॉपर्टी, वह गुण जो उस करंट फ्लो को रोकता है या उसका विरोध करता है, उसे कहते हैं electric resistance. हिंदी में होता है विद्युत प्रतिरोध। इसको बेसिकली आर से लिखा जाता है, कहीं कहीं कैपिटल आर भी होता है, कहीं स्मॉल आर भी होता है। इंटरनल Resistance के केस में स्मॉल आर हो जाता है, वैसे एक्सटर्नल के कंडीशन में इसको कैपिटल आर भी लिखा जाता है। और इसका यूनिट होता है ओम। यहाँ गलती से ओमेगा हो गया, यहाँ पे होगा ओम। इसका यूनिट होता है ओम। क्लियर इतना? अब आगे देखते हैं। देखिएगा, अब सवाल उठता है कि इलेक्ट्रिक करंट, चलो मान लिया कि वो किसी सर्किट का या किसी कंडक्टर का इंटरनल प्रॉपर्टी होता है, लेकिन अगर किसी कंडक्टर का Resistance कम है या किसी कंडक्टर का Resistance ज़्यादा है, इसका मतलब क्या होता है? वैसे Resistance बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो वो कंडक्टर नहीं होगा, इंसुलेटर हो जाएगा, लेकिन इसका एक लिमिट होता है कि वो इस वैल्यू से इस वैल्यू के बीच में वेरी करते रहेगा। तो अगर Resistance की वैल्यू कम है किसी कंडक्टर के लिए, उसका मीनिंग क्या होता है, और ज़्यादा है तो क्या होता है। तो first case is the higher the resistance. अगर Resistance ज़्यादा होता है, Resistance ज़्यादा है, दैट मीन्स कि इलेक्ट्रिक करंट पास हो रहा है तो उसको अपोजिंग करने की जो पावर होती है, कैपेसिटी होती है, वो ज़्यादा होती है। मतलब जो विद्युत धारा प्रवाहित हो रहा है उसका विरोध करने का जो क्षमता होता है वो ज़्यादा होता है। और ऑब्वियस सी बात है, जब उसका विरोध करने की क्षमता ज़्यादा हो जाएगा, अपोजिंग पावर ज़्यादा हो जाएगा, तो उससे पास होने वाला इलेक्ट्रिक करंट की वैल्यूज़ भी कम हो जाएगी। तो लिखा गया है the higher the resistance the lower the electric flow. मतलब जैसे जैसे Resistance ज़्यादा होगा उधर से पास होने वाला इलेक्ट्रिक फ्लो जो।
हो जाए, नेक्स्ट टॉपिक पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर Resistance कम हो जाए फिर क्या होता है। तो Resistance, Resistance कम है इसका मतलब अपोजिंग कैपेसिटी कम हो गई उसकी, और अपोजिंग कैपेसिटी कम हो गई इसका मतलब है कि वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो पॉसिबल है। और ध्यान रखेंगे जिस किसी मटेरियल का Resistance की वैल्यू ज़्यादा हो गई मतलब वो इंसुलेटर हो गया, और जिसकी Resistance की वैल्यू कम होती है उसको बेसिकली हम लोग कहते हैं, आप लोग बताओ, वीडियो पॉज करके मुझे आंसर दो, तो उसको बोलते हैं कंडक्टर्स। चलिए आगे देखते हैं कि अब अगर हमको कैलकुलेट करना होता है, कैलकुलेट करना है कि चलो ठीक है ज़्यादा है कम है ये तो हो गया, लेकिन कितना है एग्जैक्टली कितना है उससे इलेक्ट्रिक करंट पास हो रहा है वो, ये पता करना है हमको। तो वैसे तीन चार मेथड है जिससे हम कैलकुलेट कर सकते हैं, आगे इस पे बात भी करेंगे, लेकिन अभी मैं सिर्फ दो मेथड आपको बताने जा रहा हूँ। फर्स्ट होता है कि पहले हम ये पता करें कि इलेक्ट्रिक करंट अगर किसी कंडक्टर से पास आउट हो रहा है तो उस कंडक्टर का या उस मटेरियल का या उस वायर का जो करंट उसका फिजिकल शेप है वो क्या है। जैसे बचपन आप सुनते होइएगा या अभी भी घर में इलेक्ट्रिशियन काम करता है तो आपको वहाँ पे देखने को मिलता होगा कि जब भी हेवी लोडेड वाला कोई मशीन यूज़ होने वाला होता है तो वहाँ पे बेसिकली इलेक्ट्रिशियन कहता है कि यहाँ मोटा वायर लगेगा। कभी पतला वायर होता है तो बोलता है ये नहीं लगाने का, क्योंकि अगर पतला या थिन वायर वहाँ पे यूज़ करेंगे तो वो वहाँ पे मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा और सर्किट पूरी की पूरी डिस्टर्ब हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या होता है? तो जब एक्सपेरिमेंट किया गया कंडक्टर में के फिजिकल शेप में और Resistance में, तो दो तीन इंटरेस्टिंग बातें सामने आती है। पहला कि टेम्परेचर तो इफेक्टिव होता ही होता है, लेकिन अगर दूसरे पे बात करते हैं तो सबसे बड़ी चीज़ कि किसी Resistance उतना ही ज़्यादा होगा। तो इसको हम लोग साइंस, साइंटिफिक लैंग्वेज में बोलते हैं कि जो Resistance होता है किसी भी कंडक्टर का वो उसके लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मैं दो वायर यहाँ बना रहा हूँ, लेट से एक ये है और एक ये वाला है बड़ा सा, इसका लेंथ L1 है और इसका L2 है। LZ नहीं पड़ेगा, उसको L2 कहिए। तो दोनों का लेंथ ज़्यादा आपको यहाँ दिख रहा है कि L2 का जो लेंथ है वो L1 से कहीं ना कहीं ज़्यादा है। इसका मतलब है कि Resistance जो होगा L1 का वो कम होगा और L2 का जो Resistance की वैल्यू होगी वो ज़्यादा होगी, क्योंकि आपको मैंने जस्ट अभी बताया कि लेंथ ज़्यादा होने का मतलब होता है कि उसका जो Resistance होगा वो भी ज़्यादा होगा, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे, जो कि यहाँ पे लिखा गया है। अब दूसरा देखा गया कि चलो लेंथ को फिक्स रखते हैं, लेंथ को फिक्स रखते हैं। अब देखते हैं कि अगर मोटाई को बढ़ा दे चाहे घटा दे, अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं या घटा भी सकते हैं, जिसको साइंस में या बुक में लिखा जाता है क्रॉस सेक्शनल एरिया। बेसिकली जो ललन टॉप स्टाइल होता है वो कहता है कि मोटाई बढ़ा दो चाहे घटा दो, लेकिन साइंस की बुक में इसको लिखा जाता है क्रॉस सेक्शनल एरिया बढ़ाना या घटाना। क्रॉस सेक्शनल होता क्या है बेसिकली, देखो यहाँ पे ये जो पूरा पूरा सेक्शन है ना, जो एरिया दिख रहा है काटने पर जो दिखता है ना, उसी को बोलते हैं क्रॉस सेक्शनल एरिया। हिंदी होता है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। तो यहाँ भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट निकल के आया, बताओ क्या हो सकता है। टेंथ क्लास के ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। मेरे बताने के पहले आप लोग कमेंट में फटाफट भर दो कि क्रॉस सेक्शनल एरिया ज़्यादा होने का मीनिंग क्या है और कम होने का मीनिंग क्या है। वो आपको पता होगा, लेकिन फिर भी मैं डिस्कस करता हूँ। इसका मतलब होता है मोटा वाला वायर यूज होता है। मोटा वायर मतलब कि वहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया उसका ज़्यादा होता है। इसका मतलब ये हो गया कि जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया ज़्यादा है उससे ज़्यादा इलेक्ट्रिक करंट पास होगा, और ज़्यादा इलेक्ट्रिक करंट पास होगा इसका मतलब है कि उसका Resistance क्या होगा, कम होगा। तो यहाँ से एक नया कंक्लूजन हमको देखने को मिलता है कि किसी भी कंडक्टर का या मटेरियल का जो Resistance होता है वो उससे क्रॉस सेक्शनल एरिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब कि उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल का व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो आपको यहाँ से कुछ ऐसे रिजल्ट मिलता है और इसको फाइनली लिखते हैं R is equals to rho L by A, और Resistance का यूनिट आपको पता है ओम होता है, तो यहाँ पे ओम लिख दिएगा। इसका मतलब है R is equals to rho L by A ohm. ये जो होता है ये कैलकुलेशन का मेथड है, किसी भी कंडक्टर का या मटेरियल का Resistance कैसे फाइंड आउट करेंगे अगर रो की, एल की और ए की वैल्यू हमें वहाँ से मिल जाती है। नीचे फिगर बनाया गया है, देख सकते हैं पूरा पूरा इसका लेंथ है, एल है, और ये पूरा इसका क्या है, क्रॉस सेक्शनल एरिया है। तो ऐसी कंडीशन में R is equals to rho L by A formula होता है। अब देखते हैं क्या कोई दूसरा मेथड भी है जहां से हम Resistance को निकाल सकते हैं। तो बिल्कुल है, अभी पिछले लेक्चर में, लेक्चर नंबर थ्री में हमने डिस्कस किया था ohms law के बारे में, आपने देखा होगा, दैट्स गुड। नहीं देखा है तो आप थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे आपको सारे लेक्चर्स के लिंक भी मिल जाएंगे, वहाँ से आप उसको देख लीजिएगा। तो वहाँ पे एक इंटरेस्टिंग हमने रिलेशन निकाला था potential difference and electric current के बीच में, जिसको ohms law कहते हैं। और ये ohms law का रिजल्ट क्या था, तो V is equals to I R था। पढ़े हैं V is equals to I R.
तो Resistance निकाल सकते हैं। कैसे? तो V is equals to I R होता है, तो R is equals to क्या हो जाएगा, R is equals to हो जाएगा V by I। तो इस फॉर्मूला के हेल्प से भी आप इलेक्ट्रिक करंट, electric resistance की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके, क्लियर है? अब नेक्स्ट लेक्चर जब आपका शुरू होगा तो उस समय मैं बताऊंगा कुछ इस पे न्यूमेरिकल्स कैसे बनाते हैं, फिर हम लोग बात करेंगे कि टेम्परेचर का इन पे इफेक्ट क्या होता है, और फिर नेक्स्ट आपको बात करेंगे कि इनका कॉम्बिनेशन किस किस टाइप से पॉसिबल है। अगर लेक्चर पसंद आया हो तो आप लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स तक शेयर कीजिए। हाँ जी हाँ, ये बिल्कुल फ्री है, आप बिल्कुल उनको शेयर कर सकते हैं। और एक चीज़ कि डिस्क्रिप्शन में हमारा whatsapp group का लिंक है, आप उस लिंक को क्लिक करके हमारे whatsapp group से ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पे जो भी लेक्चर यहाँ चल रहा है सबका pdf आपको वहाँ पे अवेलेबल है, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, all the very best.